नवस्कार दोस्तों मैं कुभर पटितार अभी दो दिन पूर्व जारी मेरे द्वारे वीडियो जारी किया था मैंने चैनल पर जिसमें 1 जनुरी 2016 से 7 पे फिक्सेशन जो विपागी आदिश्या इनुसार उसके इनुसार जो फाइनेस डिपारिमेंट द्वरा जारी करीगी श यहां पर लिखने से सीज़ी जी आपके मोबाइल में यह टेस्ट इस्ट खुल जाती है जिसका प्रयोग आप असा निशे कर सकते हैं तो इस वीडियो को लेकर टेचर के इतने कमेंट मेरे चैनल पर भी आए और इसी के इतने ही मैसेज्ज चो मेरे मोबाइल पर आए जिसमे सबी का एक सवाफ था कि सर मेरे dot셔 15 में मेरा बैसिक इतना था और अब मेरे मुझे फिकल में सैवन पे फिकल सेशां जो एक जनुरी सेवाराक है उसमें कौन सी डेट मैं शौक करूं और मेरे कौन सा इतना क्पैमेंट सेलेरी कितनी बनेगी बैसिक तो इन सारे सवालों को ज एक जन्वरी 16 जो फिक्सेशन लगने, 7 पे फिक्सेशन होने के बाद में, मेरा बैसिक कितना होगा, सबी की इस तरिके की सवाल के, और जिसमें अपन, जो यहां पर जो शिक्षिक द्वारा, जो यहां पर जो confusion पैदा हो रहा है, यहां पर तीन option बताएगे हैं, जो भी mistake अपन अपने से हो रही है, वह यही पर यही तीन option है, यहां पर तीन option बताएगे, यहां पर जो है, ओपर जो name, अपना जो service name, एन employee, name, department name, education, यह सारी चीज़ तो आप पर लब कर लेते हैं, यहां पर जैसे grad पर यहां पर बताएगी है, और यहां पर basic December 15 का, यहां पर जो है, यहा और यहां पर जो मिश्टेक हो रही है वाली बात यहीं पर कर रहे हैं जो टीचर यहां पर सेलेक्शन करने में अगर आपको सीपी लगी है फस्ट सीपी मालो मिलिए और उसी अनुसार आपका अगर उसी वर्ष में प्रमोशन हो जाता है तो दोनों एसीपी या प्रमोशन दोनों में ग्रैट पर ही बढ़ती है अपनी तो दोनों में से एक को चुणना है आपको अगर आपको एसीपी लगी है तो आप प्रमोशन को नहीं गिन सकते और अगर प्रमोशन हुआ है तो एसीपी आपकी नहीं गिन सकते हैं जिसे फरस्ट sapy मानलो नौ साल बात लगती और 20 lcp 18 साल और 27 साल बात थ़र एसमें इसमें अपने ग्रेड़ पर बढ़ती है जैसे वस्त प्रोमोशन आप का है और वस्त लगी नो साल बात तो आप दोनों में से एक ही गिना जाएगा है यहां पर और अगर फर्स्ट प्रोमोशन आपका हुआ है पहले थर्ड ग्रेड में टीचर थे और फर्स्ट प्रोमोशन से आप सेकेंड ग्रेड में होगे यहां पर फर्स्ट प्रोमोशन सेकेंड प्रोमोशन आपका लगा मानलो सेकंड ग्रेट से लेक्चरार की पोस्ट पर चले गए सेकंड प्रमोर्शन जब मिला आपको वह एक जनवरी सोला से 30 से अपने प्रेट में लगा मालो और चॉइनिंग डेट होगी आपकी पर एक्जामपल अगस्त उनतीस 2016 तो यहां पर जैसे ही आप कैकुलेट सीट पर क्लिक्ट करेंगे तो यहां पर यह कि मेसेज़ यह मेसेज कि प्रोवाइड फिस्ट प्रमोशन डिटेल एंडन और अंचेक चीर्माशन पॉपशन Candice है कि कि यहार परफस्ट प्रमोशन कीटिछिल देने हैं आपको आपका अगर 14-15 में पर्मोशन हुआ है तो उसको आप सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं यहांपर यानि कि जो आपका पर्मोशन अगर जन्वरी 16 में ही हुआ हो तकाल तो ही आप इसमें एड़ कर सकते हैं तो इस तरह किसे यह तीन जो मुख्य confusion थे इसमें यहां पर selection करने में जो teachers द्वारा confusion हो रहा है उस वज़े से यहां पर जो statement of fixation जो calculate sheet यहां पर आती है वो यहां पर नहीं आप आती है और यहां पर basic भी अपना जो mall basic है और जिसका DA है और area sheet generate यहां पर नहीं कर सकते हैं ऐसे इस्तिति में और यहां पर आपको help के लिए जो दिया हुए यहां पर all schedule वाइस जैसे आप इस पर click करेंगे तो यहां पर यह और all schedule 5 order date 28 jun 2013 की जो आपको helping के लिए जो basic वगरा और ग्रेट पे जहां पर दी हुए शो की हुए उसको आप use कर सकते हैं और यहां पर new schedule 5 दिया हुआ है जो October 30, October 17 की जो नई ग्रेड पर वगरा जो है उसका schedule है इसकी help आप ले सकते हैं और new option form जो है एक जनवरी 2016 से जो 7 पर फेक्षेजरों नावा है उसका option form यहां पर आगया है जिसका link इस video description में डाल दी है मैंने आप आसे download कर सकते हैं और शीर जो जीर जारी हुए है पर इन डिपर ने अंदर आ उसका link भी मैंने इस video description में डाल दिया है जहांसे आप आसाने से इसको download कर सकते हैं मेरे चैनल को अगर आपने subscribe कर ले और bell icon को जुरूर दबाए यह तीन जो मुक्य option थे जिसको आप selection करते वक्ते जम mistake हो रही थी तो उस वज़े से अपना basic वगरा और इसमें DA कितना बना और area कितना मिल सकता है इसकी calculation नहीं आ सकती इसलिए मैंने यह वीडियो जारी किया था ओके ठेंक्स